अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, आज हम बनाएंगे चाय, लेकिन थोड़े से चेंज तरीके के साथ। ये मैंने ली है चीनी, ये पत्ती और ये एक कप दूध और थोड़ा सा पानी। पानी आपको मैं दिखा देती हूँ, ये देखिए बस इतना सा पानी। और ये चाय हम नॉर्मल चाय नहीं बना रहे, ये हम बनाएंगे बड़े वायरल तरीके से, जो आजकल बड़ी वायरल हुई हुई है चाय, कैरामल चाय। उसके लिए मैंने लिया है सॉस पैन और मैं आग जलाऊंगी। सबसे पहले मैं सॉस पैन को थोड़ा सा सेक दूंगी ताकि उसके उसके अंदर थोड़ा सा पानी है वो खुश्क हो जाए। मैंने सॉस पैन को वॉश कर लिया था और अब मैं इस पानी को थोड़ा सा खुश्क करूँगी। फिर हम करेंगे फ्लेम को स्लो और अपनी चाय बनाना स्टार्ट करेंगे। ये पानी खुश्क हो गया है। अब मैं नीचे रख के इसमें डालूँगी, फ्लेम को स्लो कर लूँगी और इसमें डालूँगी चीनी और पत्ती। इसको कैरामल चाय भी कहते हैं और आजकल ये मैंने बहुत देखी थी। मैंने इससे पहले एक चाय पहले बनाई थी, वो ख़राब हो गई थी, वो भी मैं आपको बताती हूँ कि मेरे साथ क्या हुआ था। और मैं ये भी बताऊँगी कि आख़िर में इसका टेस्ट कैसा है। आप वीडियो को पूरा देखिएगा, स्किप मत कीजिएगा। ये देखिए, अब मैं स्लो फ्लेम पे इसको ब्राउन करूँगी और देखिए फिर आप, मैं इसमें वीडियो स्किप नहीं करूँगी ताकि आप लोगों को पता चले कि मैंने कितनी देर में इसको ब्राउन किया है चीनी को। अब हम चीनी के मेल्ट होने का वेट करेंगे और साथ साथ चम्मच हिलाते जाएंगे। अगर आप चम्मच नहीं हिलाएंगे तो चीनी जल जाएगी नीचे लग के और फिर वो कैरामल नहीं बनेगा। तो हमें पहले कैरामल बनाना है, इसलिए हम इसको साथ साथ हिलाते रहेंगे। फ्लेम स्लो है। मुझे कम से कम तीन से चार मिनट लगे हैं इसको लाइट ब्राउन करने में। मैंने इतनी स्लो फ्लेम पे इसको ब्राउन किया है। और ये देखें, अब थोड़ी थोड़ी सी चीनी मेल्ट होने लगी है, थोड़ी थोड़ी सी, लेकिन हमने इसको मेल्ट करके लाइट ब्राउन कलर देना है। ये देखिए मेरी चीनी थोड़ी सी ना ब्राउन हो रही है, मेल्ट हो रही है। तब तक आप वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब कर दें और वीडियो को शेयर भी किया करें ताकि मेरी वीडियोस दूसरे लोग भी देखें, आप लोग मुझे सपोर्ट किया करें।
आप लोग भी ट्राई करिएगा ऐसी चाय और मुझे बताइएगा कमेंट्स में आप लोगों के साथ, आप लोगों की चाय कैसी बनी। मैंने पहले इसमें एक थोड़ी सी मैंने मिस्टेक की थी, मिस्टेक नहीं की थी बल्कि मैंने जैसे देखा था मैंने वैसे बनाई थी, लेकिन तब मेरी चाय ख़राब हो गई थी। मैंने जब चीनी ब्राउन हो गई तो मैंने इसके अंदर दूध डाल दिया। तो जैसे ही मैंने दूध डाला वो बॉयल आने से पहले ही दूध ख़राब हो गया, यानी मेरी चाय फट गई थी। तो मैंने वो वेस्ट की और दोबारा से अब मैं इसको ट्राई कर रही हूँ ताकि आप लोगों को भी पता चले कि ये चाय कैसी बनती है। तो आप लोग इस तरह से ट्राई कर लीजिएगा। मेरे साथ तो वैसे मेरी तो वो ख़राब हो गई थी चाय, आप लोगों ने कभी ट्राई की ऐसे तो बताइएगा मुझे। अब देखिए मेरी जो चीनी है वो मेल्ट होगी और बल्कि थोड़ी थोड़ी ब्राउन भी हो गई है। मैं एक कप ही बना रही हूँ चाय का, इसलिए मेरी चीनी पत्ती थोड़ी है। तो ये देखिए अब मैंने इसमें पानी डाल दिया। पानी मैंने इसलिए डाला क्योंकि मैंने जैसे ही पहले दूध डाला था वो चाय फट गई थी, तो इसलिए अब मैं इसमें पानी डाल रही हूँ कि ऐसे ये सही बनती होगी या नहीं, ये भी हम देख लेते हैं आज। तो अब मैं जैसे मैंने ठंडा पानी इसके अंदर डाला तो ये बिल्कुल हार्ड होगी चीनी, थोड़ी नीचे भी थोड़ी सी जुड़ गई थी, लेकिन जब बॉयल आया कावे को तो वो बिल्कुल ठीक होगी। मैं चम्मच इसीलिए अभी भी हिला रही हूँ ताकि वो नीचे जो लगी हुई है वो सही हो जाए, मेल्ट हो जाए। वो एकदम मैंने ठंडा पानी डाला तो वो उसकी वजह से हार्ड हो गई। अब मैंने इसीलिए वीडियो को स्किप नहीं किया था यहाँ पे कि ताकि आप लोग देखें मैं कैसे बना रही हूँ। मैंने देखा था जैसे वीडियो मैंने वैसे बनाई, लेकिन मेरी वो चाय फट गई थी, तो मैं आप लोगों को बिल्कुल सामने दिखाना चाह रही थी अब कि ऐस ऐसे जो है वो ज़्यादा अच्छी बनती है। अच्छा, इस चाय में और उस चाय में टेस्ट में चेंज क्या है ये भी अब आप लोग मुझसे पूछेंगे कमेंट्स में। तो इस चाय में और उस चाय में फ़र्क है, यानी टेस्ट में इनके थोड़ा सा चेंज है, बहुत ज़्यादा चेंज नहीं है, लेकिन मुझे ये चाय बहुत अच्छी लगी थी और मेरी मम्मा को भी बहुत पसंद आई थी। तो सर्दियों में आप लोग इंजॉय करें, अब तो मौसम भी अच्छा है तो चाय पीने को दिल भी करता है। अब मैं इसमें एक कप पूरा फुल दूध का डाल रही हूँ। मैं दूध थोड़ा ज़्यादा डाल रही हूँ क्योंकि मैं पानी कम डालती हूँ। आप लोग अपनी मर्ज़ी के हिसाब से दूध अगर कम पीते हैं तो कम डाल लें, ज़्यादा पीते हैं ज़्यादा डाल लें, आप लोग अपनी मर्ज़ी से डाल लीजिएगा। अब चाय को बॉयल आ गया है तो ये चाय मुझे अच्छी लगी। थोड़ी सी मेहनत होती है इस पर, लेकिन ये चाय उससे भी ज़्यादा अच्छी बनती है। तो आप लोग भी इस तरह ट्राई करिएगा और मुझे आप कमेंट्स में बताइएगा कि आप लोगों को ये चाय अच्छी लगी या नॉर्मल चाय।
ये देखें, अब मेरी चाय होगी रेडी। अब मैं आप लोगों को कप में भी निकाल के दिखाऊंगी। और मुझे ये चाय बहुत अच्छी लगी। चले जी, अब आप देखें चाय मेरी, तो मुझे दें इजाज़त। आऊँगी मैं अब अगली वीडियो के साथ इंशाअल्लाह। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़।